Good morning guys, welcome to Exams Cart. आइए जानते हैं आज यानी 28 अक्टूबर के टॉप 10 करंट अफेयर्स। चलिए पहला करंट अफेयर देखते हैं। पहला करंट अफेयर है, चिदानंद राजघट्टा ने लिखी कमला हैरिस फेनोमेनल वुमेन नामक एक नई पुस्तक। प्रसिद्ध पत्रकार और लेखक चिंतानंद राजघट्टा ने संयुक्त राष्ट्र अमेरिका यूएसए की पहली महिला राष्ट्रपति, सॉरी उपराष्ट्रपति कमला हैरिस की जीवनी कमला हैरिस फेनोमेनल वुमेन नामक एक नई पुस्तक लिखी है। इस पुस्तक में मिश्रित जाति यानी भारत और जमाइका की एक महिला जो कि है कमला हैरिस के जीवन की घटनाओं को दिखाया गया है, जो पहली भारतीय मूल की संयुक्त राज्य अमेरिका की उपराष्ट्रपति बनने वाली पहली महिला है। ठीक है, तो मेनली कमला हैरिस के जीवन शैली, जीवन के बारे में बताया गया है इस बुक में। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। 27 अक्टूबर को मनाया गया, 27 अक्टूबर को मनाया गया भारतीय सेना का पचहत्तरवां इन्फेंट्री यानी कि पैदल सेना दिवस। इन्फेंट्री कौन सी होती है? पैदल सेना दिवस। ठीक है, भारतीय सेना हर साल 27 अक्टूबर को इन्फेंट्री डे के रूप में मनाती है। इस वर्ष राष्ट्र अपना पचहत्तरवां इन्फेंट्री दिवस 27 अक्टूबर 2021 को मना रहा है। इस दिन जब सिख रेजिमेंट की पहली बटालियन श्रीनगर एयरबेस पर उतरी और दृढ़ता और असाधारण साहस का परिचय दिया और पाकिस्तानी सेना के बुरे मंसूबों को विफल करने के लिए दी वॉल वॉल बन गई, जिसने 1947 में आदिवासी हमलावरों की मदद से कश्मीर पर आक्रमण किया था। ठीक है, पाकिस्तान ने जो आक्रमण किया था 1947 में, उसके खिलाफ ये जो पंजाब रेजिमेंट थी, सिख रेजिमेंट, ये एक वॉल का काम की थी। ठीक है, तो उस दिन को याद रखते हुए ये डे मनाया जाता है, इन्फेंट्री डे। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। भारत यूके ने पहला त्रिसेवा अभ्यास कोंकण शक्ति 2021 आयोजित किया। ठीक है, भारत और यूनाइटेड किंगडम के सशस्त्र बल 24 से 27 अक्टूबर 2021 तक अरब सागर में कोंकण तट पर पहले त्रिसेवा अभ्यास कोंकण शक्ति 2021 के समुद्री चरण का कार्य कर रहे हैं। सात दिवसीय अभ्यास का बंदरगाह चरण 21 से 23 अक्टूबर को 2021 तक मुंबई में आयोजित किया गया था और अभ्यास कोंकण शक्ति 2021 का उद्देश्य दोनों देशों के बीच सहयोग और मजबूत करना है। ठीक है, मेनली अगर इसका क्वेश्चन आता है तो पूछेगा कि कोंकण शक्ति ये किस दो, किन दो देशों के बीच में एक अभ्यास है। ठीक है, तो किन दो देशों के बीच में है? भारत और यूके, आपको ये याद रखना है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। संस्कृति मंत्री जी के रेड्डी ने लॉन्च किया अमृत महोत्सव पॉडकास्ट। ठीक है, केंद्रीय संस्कृत और पर्यटन मंत्री हैं जी के रेड्डी ने मंत्रालय द्वारा आज़ादी का अमृत महोत्सव उत्सव के एक भाग के रूप में अमृत महोत्सव पॉडकास्ट लॉन्च किया है। अमृत महोत्सव पॉडकास्ट श्रृंखला भारतीय राष्ट्रीय सेना व्यक्तियों और आंदोलनों को एक श्रद्धांजलि है, जिसने भारत के स्वतंत्रता संग्राम में महत्वपूर्ण योगदान दिया था। उनको श्रद्धांजलि देते हुए इस पर्टिकुलर पॉडकास्ट को ब्रॉडकास्ट किया जा रहा है, ठीक है। नेक्स्ट है, प्रत्येक घर के लिए ओडीएफ यानी ओपन डेफिकेशन फ्री और बिजली हासिल करने वाला पहला राज्य बना गोवा, ठीक है। गोवा एक तो ओपन डेफिकेशन फ्री हो गया है और दूसरा हर घर बिजली पहुँचाने वाला राज्य बन गया है गोवा, ठीक है। गोवा ने हर घर खुले में शौच यानी ओपन डेफिकेशन फ्री और हर घर बिजली हासिल करने कर ली है। मूल ओडीएफ प्रोटोकॉल वर्ष 2016 में जारी किया गया था। ये ओडीएफ जो है ओपन डेफिकेशन फ्री, ये प्रोटोकॉल कब जारी किया गया था? 2016 में। इसके अनुसार किसी शहर का वार्ड को ओडीएफ शहर या वार्ड के रूप में अधिसूचित किया जाता है यदि दिन के किसी भी समय एक भी व्यक्ति खुले में शौच नहीं करता है तो, ठीक है, तो उसको ओडीएफ फ्री डिक्लेयर कर दिया जाता है, ठीक है। इसके साथ आपको ये भी पता होना चाहिए गोवा की जो कैपिटल है वो पनाजी है, ठीक है। चीफ मिनिस्टर है प्रमोद सावंत और गवर्नर है एस श्रीधरन पिल्लई, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, भारत के पहले radio over internet protocol system का कोलकाता में उद्घाटन हुआ। रेडियो ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल, ठीक है, आर ओ I P जिसे कहते हैं। कोलकाता में Shyama Prasad Mukherjee port, S P M port, radio over internet protocol system प्राप्त करने वाला पहला प्रमुख भारतीय बंदरगाह बन गया है। आर ओ I P का उद्घाटन एस पी एम पोर्ट के अध्यक्ष विनीत कुमार ने किया। आर ओ I P प्रणाली एक लंबी दूरी की समुद्री संचार समाधान है, विशेष रूप से तूफान और ख़राब मौसम के दौरान सहायक होती है, ठीक है। आर ओ I P कब काम आती है? जब तूफान और ख़राब मौसम होता है तो उस सब चीज़ों से निपटने के लिए आर ओ I P का यूज़ किया जाता है, ठीक है, मैसेज वैसे पहुंचाने के लिए। नेक्स्ट है, सरकार द्वारा स्थापित N I P U N Bharat mission के लिए राष्ट्रीय संचालन समिति का गठन किया गया है। स्कूल शिक्षा और साक्षरता विभाग ने निपुण भारत मिशन के कार्य कार्यवाहन के लिए राष्ट्रीय संचालन समिति नेशनल स्टीयरिंग कमेटी एनएससी का गठन किया है। यह शिक्षा की प्रगति का विश्लेषण करने और राज्यों, संघ राज्यों, क्षेत्रों को फीडबैक प्रदान करने के लिए मूल्यांकन की एक पद्धति विकसित करने का एक प्रयास करेगी। केंद्रीय शिक्षा मंत्री हैं इस समय धर्मेंद्र प्रधान, इस समिति के वो अध्यक्ष होंगे। ठीक है, कौन सी समिति? एनएससी यानी कि नेशनल स्टीयरिंग कमेटी के अध्यक्ष होंगे हमारे शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान। ठीक है, नेक्स्ट है सिद्धार्थ लाल पाँच साल के लिए फिर से आयशर मोटर्स के एमडी नियुक्त हुए हैं। सिद्धार्थ लाल आयशर मोटर्स लिमिटेड ने 1 मई 2021 से सिद्धार्थ लाल को कंपनी के प्रबंधक निदेशक के रूप में पाँच साल के लिए फिर से नियुक्त करने का प्रस्ताव पारित किया था। पुनर्नियुक्ति के प्रस्ताव को कुल 226 मिलियन मतों में से लगभग 93.8 प्रतिशत के प्रस्ताव के पक्ष में जाने के लिए मंजूरी दे दी गई है। तो अब अगले पाँच साल के लिए कौन बनेंगे? दोबारा से नियुक्ति हुए हैं सिद्धार्थ लाल। ठीक है, आप एशर्स मोटर्स के बारे में जानते हैं? आपने ये गाड़ियाँ काफ़ी देखी होंगी, इस पर ये लोगो होता है एशर्स मोटर। ठीक है, ये मेनली ट्रक्स वगैरह बनाती हैं और बाइक्स वगैरह भी बनाती हैं। एशर मोटर काफ़ी पुरानी कंपनी है, 1982 की कंपनी है और रॉयल एनफील्ड की ये पेरेंट कंपनी है। ठीक है, और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यू दिल्ली में। ये सिंबल आपने कई बार देखा होगा कई ट्रक्स पे, एशर मोटर्स इंडिया की कंपनी है। ठीक है, नेक्स्ट, गेल बनाएगा भारत का सबसे बड़ा हरित हाइड्रोजन संयंत्र। गेल ये क्रिस गेल नहीं है, गेल एक कंपनी है, इंडिया की महारत्न कंपनी है। क्या नाम है इसका? Gas authority of India limited. ठीक है, राज्य के स्वामित्व वाली गेल यानी कि gas authority of India limited Bharat के सबसे बड़े हरित हाइड्रोजन बनाने वाले संयंत्र का निर्माण करेगी, क्योंकि यह कार्बन मुक्त ईंधन के साथ अपने प्राकृतिक गैस व्यवसाय को पूरक बनाने की कोशिश कर रही है। गेल के अध्यक्ष और प्रबंधक निदेशक हैं मनोज जैन। इन्होंने कहा कि कंपनी 10 मेगावाट इलेक्ट्रोलाइज़र बनाने पर विचार कर रही है, जो रोज़ाना 4.5 टन हरित हाइड्रोजन पैदा करने में सक्षम है। ठीक है, तो काफ़ी अच्छा प्रोजेक्ट है ये। नेक्स्ट है सतर्क सतर्कता जागरूकता सप्ताह 2021 कब से कब मनाया जा रहा है? 26 अक्टूबर से 1 नवंबर तक मनाया जाएगा। सतर्कता जागरूकता सप्ताह यानी कि central vigilance vigilance awareness week. ठीक है, केंद्रीय सतर्कता आयोग सेंट्रल विजिलेंस कमीशन द्वारा 26 अक्टूबर से 1 नवंबर 2021 तक सतर्कता जागरूकता सप्ताह यानी कि विजिलेंस अवेयरनेस वीक 2021 का आयोजन किया जा रहा है। वार्षिक कार्यक्रम उस सप्ताह के दौरान मनाया जाता है जिसमें सरदार वल्लभ भाई पटेल का जन्मदिन आता है और इस बार कब पड़ रहा है उनका जन्मदिन? 31 अक्टूबर को। ठीक है, 31 अक्टूबर को उनका जन्मदिन होता है सरदार वल्लभ भाई पटेल का।
ठीक है, सतर्कता जागरूकता सप्ताह यानी कि विजिलेंस अवेयरनेस वीक की इस बार की जो थीम है वो क्या है? स्वतंत्र Bharat at the rate seventy five, अखंडता के साथ आत्मनिर्भरता। इंग्लिश में इसको देख लेते हैं। Theme of vigilance awareness week 2021 is independent India at the rate seventy five, self reliance with integrity. ठीक है, तो थीम इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखनी है। I hope आपको आज के करंट अफेयर्स महत्वपूर्ण लगे होंगे। If you like the video please hit the like button और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। और चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, सब्सक्राइब किए बगैर नहीं जाना है। पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी Exams Cart पे, अगर आपने ज्वाइन नहीं किया तो अभी ज्वाइन कर लेना इसको। ठीक है, चलिए मिलते हैं कल फिर नेक्स्ट क्लास में। Till then take care, bye bye.